हेलो गाइस, तो आज मैं जिस मूवी को एक्स्प्लेन करने वाली हूँ, ये हाली में ही रिलीजड एक साउथ कोरियन हॉरर मूवी है, जिसका नाम है एक्जूमा, इस मूवी की मुझे काफी जादा रिक्वेस्ट आ रही थी, ये 2024 की हायस्ट ग्रोसीन कोरियन मूवी है, कहान बहुती जादा अमीर इनसान था, वो था तो एक कोरियन, लेकिन उसकी फैमली काफी सालों से अमेरिका में ही सेटल थी, ये दोनों सबसे पहले हॉस्पिटल पहुंचते हैं, जहां पर ये जियोंग की बीवी से मिलते हैं, पता चलता है कि जियोंग का बेटा जनम से पफॉर्म करने पर हारीम उस बच्चे के अंदर जियोंग के ग्रेंट फादर को सेंस करती है, अब इस चीज़ के बारे में पूरी बात करने के लिए वो दोनों जियोंग के घर जाते हैं, जियोंग उनको बताता है, जब उसका भाई मेंटल आस्पिटल में था, तो उसने वहीं पर अपनी जान ले ली थी, और तब ही से ये सब कुछ उसके साथ होने लग गया, और अब ये सारा कुछ उसके बच्चे के साथ हो रहा है, वो कहता है उसे हमेशा ये किसी के चिलाने की आवाज आती है, आरिम बताती है जैसे ही मैं इस घर के अंदर आई, तो मैंने यहाँ पर एक परचाई देखी, एक ऐसी परचाई जो तुम्हारे फैमिली के बलड लाइन को सप्रेस करती है, शायद वो परचाई तुम्हारे ग्रेंट फादर की है, इसको ग्रेफ स्कॉलिंग कहा जाता है, आसान शब्दों में कहा जाय तो तुम्हारे किसी एंसेस्टर को परिशानी हो रही है, जिसकी वज़े से वो तुम लोगों को अपने पास बुला रहा है, वो कहाती है कि ये सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन इस काम के लिए मुझे कुछ एक्सपर्ट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये काम मैं अकेले नहीं कर सकती हूँ, दूसरी किम नाम के आदमी को देखते हैं, जो बेसिकली एक जियो मैंसर था, और उसके साथ एक को नाम का आदमी काम करता था, यहाँ पर वो दोनों एक्जूमेशन परफॉर्म कर रहे थे, एक्जूमेशन का बेसिक मतलब ये होता है, कि किसी भी ग्रेव को एक जगे से दूसरे था, इस जगे पर एक ओल लेडी को बरी किया गया था, और वो ओल लेडी उनके फैमिली मेंबर्स के सपनों में आकर उन्हें हांट कर रही थी, जब वो लोग उसके ग्रेव को चेक करते हैं, तो पता चलता है कि उस ओल लेडी के जो डेंचर्स थे, वही गायब थे, डेंच रख लिए थे, जिस वज़े से ये सब कुछ हो रहा था, अब सब कुछ दुबारा से ठीक करने के लिए, उनका डेंचर्स रख के उन्हें एक दूसरे जगे पर बरी किया जाता है, जिसके बास सब कुछ नॉमल हो जाता है, यहाँ पर किमेट नरेशन करता है, बताता है कि इंसान मिट्टी से जुड़ा हुआ रहता है, वो मिट्टी में पैदा होता है और एक दिन मिट्टी में ही चला जाता है, और यह देथ और लाइफ की साइकल चलती जाती है, काफी सारे लोग इसको सुपर स्टीशन या फिर स्कैम भी कहते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इस दिनों से हॉंट किया जा रहा है, फिर हमें अमेरिका का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर जियोंग अपने मॉम से कहता है, कि वो अपने ग्रेंट फादर का ग्रेव डिक करने वाला है, यह सुनकर उसकी मॉम को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, वो कहती है तो मैंसे कैसे भरोसा कर सकते हो, यह सब कुछ अंदविश्वास होता है, लेकिन जियोंग से अपने बेटे की ऐसी हालत देखी नहीं जा रही थी, जिस वज़े से उसने अपना मन बना लिया था, फिर कुछी दिनों में जियोंग कोरिया वापस आ जाता है, जहाँ पर उसकी मुलाका पेपर वर्क करना पड़ता है, और साथी में डिस्ट्रिक आफिस से परमिशन भी लेना पड़ता है, लेकिन यहाँ पर जियोंग कुछ भी ठीक से बता नहीं रहा था, जैसे कि वो कुछ छुपा रहा हो, वो कहता है इस बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए, और तु आजू बाजू बहुत सारे फॉक्स घूम रहे थे, जो कि बहुत ही अजीब बात थी, क्योंकि फॉक्स इसका ग्रेफ के आसपास घूमना एक बैड साइन था, जैसे उस ग्रेफ को चेक करता है, तो उसके उपर कोई अजीब सा नंबर लिखा हुआ था, यूजवली किसी भ ग्रेफ को जादा ही सिंपल है, तो जियोंक कहता है कि पहले के जमाने में ग्रेफ की बहुत चोरियां होती थी, इसी वज़े से इस ग्रेफ को बहुत सिंपल रखा गया है, ये सारी बाते किम से डाइजेस्ट नहीं हो रही थी, इसलिए वो ये काम करने से सीधा मना कर देता है, उसके सारे साथ ही पूछते हैं कि आप इस काम को क्यों नहीं करना चाहते हो, किम कहता है मैं ये काम 40 सालों से कर रहा हूँ, अगर हमने गलत ग्रेफ को हाथ भी लगाया, तो हम सबकी मौत हो सकती है, इस जगे को देखकर ऐसा लग रहा है, जैसे ये जगे श्रापित हो, यहाँ पर किसी भी इनसान को बरी नहीं करना चाहिए, अगर एक्जूमेशन के टाइम पर कुछ भी प्रॉबलम हुआ, तो फिर सब कुछ बरबाद हो सकता है, फिर किम जियोंग के घर आया हुआ था, जियोंग बताता है पहले उसकी वाइफ की दो बार मिसकरेजिस हो चु पा रहे हो, तो जियोंग सिधा मना कर देता है, तब ही हारिम कहती है, ग्रेव को मूफ करने के लिए हम लोग एक रिच्वल परफॉर्म कर सकते हैं, बहुत सारी बाचित होने के बाद किम भी इस चीज़ के लिए मान जाता है, फिर अगले ही दिन इस रिच्वल को परफॉर का रेंजमेंट किया जाता है, यहाँ पर जियोंग की बुआ भी आई हुई थी, जैसे ही रिच्वल स्टार्ट होता है, तो यह काफी जादा इंटेंस हो गया था, यहाँ पर काफी स्ट्रॉंग लेवल का रिच्वल किया जा रहा था, हारिम अपना नाच गाना परफॉर्म करती है और साथी में बॉंगिल इंस्ट्रूमेंट बजा रहा था ये सिन लिटरली ऐसा था कि मुझे सच में गूसबंस आ गए थे काफी स्ट्रॉंग सीन था रिचुल चलते रहता है और वो लोग ग्रेफ को डिक करना स्टार्ट करते हैं देखकर लग रहा था कि वो कॉफिन काफी रॉयल फैमिली को बिलॉंग करता था अब एक्जूमेशन करने के लिए उस कॉफिन को बहार निकाला जाता है उन लोगों का प्लैन ये था कि वो लोग उस कॉफिन को एक अच्छी जगे देखकर दुबारा से उसे क्रिमेट करने वाले थे ताकि उस सोल को पूरी तर डर जाता है और डर के मारे वो उसे कुचल के मार देता है कुचलते उस साब के चीकने की आवाज आती है उसी मुमेंट पर वहां का सारा मौसम अचानक से बदल जाता है यानि कि एक नेगेटिव एनरजी बाहर आ गई थी मौसम बदलते ही बारी शुरू हो जाता है जिसकी वज़े से ये लोग आज एक्जूमेशन परफॉर्म नहीं कर सकते थे किम जियोंग को बताता है हम लोग आज इस काम को नहीं कर पाएंगे क्योंकि बारिश के दिनों में ऐसा काम नहीं किया जाता है माना जाता है कि मरे हुए लोग अच्छे जगे पर नहीं जाते हैं वो क की सा लग रहा था कि ये लोक ज़रूर कुछ चुपा Megadda का पता लगाने के लिए बाज़ो वाले टेंपल में जाता से उस टेंपल में उसे एक मॉंक मिलता है ये मुसंते पूशता है क्या इस टेंपल के मांग का नाम गिसुने का नाम जयोंग नहीं को बताया था present में वो किसी और ही monk का नाम बताता है कहता है कि सुने के बारे में मैंने पहले कभी सुना ही नहीं है वो आदमी उस से पूछता है तुम ये सब कुछ क्यूँ पूछ रहे हो किम कहता है उपर के mountain पर एक grave है जिसने के ऊपर किसी कभी नाम नहीं लिखा है वो आदमी बताता है उस grave के बारे में पुराने जमाने में बहुत सरी अफवाएं थी लोग कहते थे कि उस grave के नीचे खजाना चुपा हुआ है इसी वज़े से पहले के time में बहुत सरी grave की चोरियां होती थी साथी में वो आदमी उसे कुछ equipment दिखाता है कहता है ये उनी लोगों ने चोड़ा है जो grave की चोरिया करते थे वो आदमी पूछता है कि तुम इतने interested क्यों हो किम कहता है हम लोगों ने आज जी उस grave को डिक किया है दूसरी तरफ हम उसी आदमी को देखते हैं जिसके मौर्ग में उस coffin को रखा गया था उस आदमी को भी ऐसा लगता है कि इसके अंदर खजाना है अब खजाने की लालच में वो उस coffin को खोलने लग जाता है तब ही बॉंगिल और हारिम अंदर की तरफ आ रहे थे उसी moment पर उस coffin के अंदर से एक soul बाहर निकलता है वो एनरजी इतनी जादा ताकतवर थी कि इस चकर में हारिम बिमार पढ़ जाती है वो बताती है कि उस coffin से कुछ बाहर आया है जो कि बहुत ही जादा खतरनाक है दूसरी तरफ हमें अमेरिका का सीन दिखाया जाता है जहांपर जियोंग के डैड बिलकुल खिडकी के सामने बैठे थे वो पहले से ही पैरलाइश थे और हर टाइम अपने डैड को याद करते रहते थे तभी उन्हें अपने डैड के स्पिरिट की आवाज आती है वो कहते है मेरे लिए दरवाजा खोलो ऐसा कहा जाता है जब तक आप खुछ से दरवाजा या खिडकी नहीं खोलते हो तब तक कोई भी स्पिरिट अंदर नहीं आ सकता है अपने डैड के आवाज सुनकर वो खिडकी खोल देता है अंदर आता ही वो अपने बेटे और अपनी बहु दोनों को खतम कर देता है इस तरफ हारिम किम से कहती है आप अभी क्या भी सोल जाईए और मैं उस स्पिरिट को दुबारा से ग्रेव में लाने का रिच्वल स्टार्ट करती हूँ सौ सालों से वो स्पिरिट चीक रहा है चिला रहा है किसी ने भी उसकी मदद नहीं की इसी वज़े से उसके मन में बस गुस्ता भरा हुआ है जिस वज़े से वो अपने ही ब्लड लाइन के लोगों को मारने के लिए निकला है फिर हारिम और बॉंगिल उस स्पिरिट को दुबारा से ग्रेव में लाने के लिए रिच्वल स्टार्ट करते हैं इस रिच्वल को इसलिए पफॉर्म किया जा रहा था ताकि वो स्पिरिट बॉंगिल के शरीर में आ सके और हारिम उस स्पिरिट से बात कर सके थोड़ी ही देर में बॉंगिल पॉजेस हो जाता है यानि कि वो स्पिरिट उसके अंदर आ चुकी थी आरीम उससे बहुत ही प्यार से बात करती है पूछती है तुम इतना गुसा क्यों हो सारा कुछ यहीं पर छोड़ कर दुबारा से वापस चले जाओ स्पिरिट कहता है वो अपने सारे बचों को अपने साथ लेकर जाएगा फिर थोड़ी ही देर में वो बॉंगिल के शरीर से वापस निकल जाता है दूसरी तरफ जियॉंग के पास किम का कॉल आता है और किम उसको पूरी बात समझाता है उसी मोमेंट पर उसे दर्वाजे पर नौक होने का आवाज आता है जो कि किम का ही आवाज था यानि कि फोन पर भी किम था और दर्वाजे पर भी किम था फोन वाला किम कहता है तुम किसी भी हालत में दर्वाजा मत खोलना तुम दर्वाजे से दूर हो जाओ और विंडो खोलो जियोंग को कुछ भी समझ में नहीं आता और वो विंडो खोल देता है उसी मोमेंट पर उसे उस इवल स्पिरिट की हसने की आवाज आती है वो जैसे ये उपर की तरफ देखता है तो वो स्पिरिट वहीं पर था पता चलती है कि आखिर ये लोग इतने अमीर हुए कैसे थे जब कोरिया और जपान का वार हुआ था उस टाइम पर जियोंग के ग्रेंट फादर और बाकी के एंसेस्टर्स ने कोरिया का नहीं बलकि जपान का साथ दिया था यानि कि उन लोगों ने पैसो के लिए कोरिया को धोका दे दिया था और ग्रेंट फादर की सोल इन लोगों के पीछे इसलिए पड़ी थी क्यूंकि जिनकी वज़े से ये लोग अमीर हुए थे उसी इनसान के इन लोगों ने अच्छे से रिस्पेक्ट नहीं की उनकी रिस्पेक्ट करने के लिए कोई भी रिच्वल परफॉर्म नहीं किया और बहुती आराम से अमेरिका में सेटल हो गए जियोंग यहाँ पर कुछ बताने की कोशिश कर रहा था लेकिन उसके पहले ही ग्रेंट फादर का स्पिरिट उसे खतम कर देता है अब वो स्पिरिट जियोंग के बेटे को मारने के लिए हॉस्पिटल पहुंच जाता है किम उनकी फैमली से कहता है हमें अभी की अभी बाड़ी को क्रिमेट करना होगा अगर हमने ऐसा नहीं किया तो फिर बच्चे की जान भी जा सकती है लेकिन इतनी रात को वो लोग क्रिमेशन का काम नहीं कर सकते थे इसलिए पूरे कॉफिन को जलाना ही बेस्ट आप्शन था अब किम जियोंग की बुआ यानि कि उस ग्रेंट फादर की बेटी से परमिशन मांगता है कहता है हमें उस बॉड़ी को जलाना ही होगा वरना वो उस बच्चे को नहीं छोड़ेगा और होता भी बिल्कुल ऐसा ही है वो स्पिरिट बच्चे के पास पहुंच जाता है अब किम को कॉफिन जलाने की परमिशन मिल गई थी जैसे ही वो कॉफिन जलना शुरू होता है दीरे दीरे करके वो स्पिरिट कमजोर हो जाता है और जियोंग के बेटे की जान बच जाती है ऐसा लग रहा था कि सब कुछ नॉमल हो चुका है लेकिन असली कहानी अब शुरू होने वाली थी फिर काफी दिनों के बाद किम को एक वोकर के बारे में पता चलता है जो बहुत दिनों से बिमार था इसलिए किम उस आदमी से मिलने के लिए जाता है वो आदमी बताता है कि बहुत दिनों से वो पागल सा हो रहा है उसे हर वक्ष स्नेक्स हॉंट करते रहते हैं वो बताता है कि ये सब कुछ उस दिन से शुरू हुआ जिस दिन वो लोग ग्रेंट फादर के ग्रेव के पास गए थे ये देखकर किम बहुत डर गया था वो जैसे उस ग्रेव को थोड़ा सो और डिक करता है तो उसे वहाँ पर एकव कॉफिन मिलता है जिसको वर्टिकल पोजीशन में जमीन में बरी किया गया था हाला कि किसी भी कॉफिन को हॉरिजॉन्टली बरी किया जाता है अब किम बाके के तीनों को भी वहाँ पर बुला लेता है वो चारों जैसे उस कॉफिन को बाहर निकालते हैं तो वो कॉफिन जरूरत से जादा ही बढ़ा था और उस कॉफिन को हर तरफ से सील किया गया था ये सब देखके उन्हें बहुत ही अजीव वाली फिलिंग आ रही थी किम कहता है ये कॉफिन किसी फैमिली मेंबर का हो सकता है इसलिए हमें जियों की फैमिली से पूछना होगा अब वो चारों मिलकर उस कॉफिन को एक पास के टेंपल में लेके जाते हैं जहां पर किम पहले भी गया था वो वहां के मौंग से कहता है आप आज रात के लिए इस कॉफिन को यहीं पर रख लीजे जिसके लिए वो आदमी मान जाता है लेकिन उस कॉफिन को ऐसे ही नहीं रखा जाता है उसके आजू बजू प्रोटेक्शन का घेरा बनाया जाता है ताकि अगर उसके अंदर को स्पिरिट हो तो वो इतने आसानी से बाहर ना निकल पाए अब पूरी बात जानने के लिए दुबारा से ग्रेंट फादर की बेटी को बुलाया जाता है किम उससे कहता है अगर तुम्हें कुछ भी पता है तो हमें बता दो वो कहती है मुझे इस कॉफिन के बारे में कुछ भी नहीं पता है किम कहता है मुझे पता चला है कि तुम्हारे डैड ने अपने ही कंट्री को बेश दिया और इसी वज़े से मॉंग गिसुने ने तुम्हारे डैड को सजा दी तो ग्रेंट फादर की बेटी बताती है कि मॉंग गिसुने कोरिया नहीं बलकि जैपैनिस था तो यहाँ पर ये बास समझ में नहीं आ रही थी कि अगर ग्रेंट फादर ने कोरिया का नहीं बलकि जपान का साइड लिया था तो फिर आखिर उस मॉंग गिसुने ने ग्रेंट फादर को सजा क्यों दी जबकि वो मॉंग तो खुदी जैपैनिस था और ग्रेंट फादर ने भी जपान की मदद की थी काफी रात हो चुकी थी और सारे लोग सो गए थे उसी टाइम पर उस आदमी को बार्ण से कुछ आवाज आती है इसलिए वो चेक करने के लिए वहाँ पर जाता है तब हम बॉंगिल को देखते हैं जैसे उसके नेन खुलती है तो वो देखता है कि वो आदमी उसके उपर था और वो काफी जखमी हालत में था वो बार बार एक ही बात दोरा रहा था कहरा था कि वो मेरा लिवर लेकर चला गया अब बॉंगिल कुछ मंतर पढ़के उस आदमी को वहाँ से दूर करता है यानि कि वो आदमी वहाँ पर रियल में नहीं था बलकि बॉंगिल उसे सेंस कर पा रहा था अब वो उस आदमी को धूंटे वे टेंपल के पास जाता है लेकिन वो उसे कहीं भी नहीं मिल रहा था तब ही उसे बार्ण से कुछ आवाज आती है वो जैसे उस बार्ण के अंदर जांकता है तो उसे एक साथ फूट लंबा कोई चीज दिखता है जो उसी आदमी को फाड के खा रहा था और साथी में वहाँ पर बहुत सारे पिक्स भी थे ये सब देख के वो बहुत डर जाता है दूसरी तरफ हम हारिम को देखते हैं जो अपने ग्रेंडमा के स्पिरिट से बाते कर रही थी पता चलता है कि उसकी ग्रेंडमा के स्पिरिट हमेशा ही हारिम को प्रोटेक करती थी और उसकी ग्रेंडमा पुराने जमाने की बहुत बड़ी शेमन हुआ करती थी तभी बॉंगिल वहाँ पर पहुंचता है वो दोनों जैसे ही स्टोर का दर्वाजा खोलते हैं तो उन्हें अंदर से काफी जादा बद्बू आ रही थी वो देखते हैं कि वो कॉफिन उपर की तरफ से पूरा फटा हुआ था यानि कि वो स्पिरिट उस कॉफिन को उपर की तरफ से फाड़ के वहाँ से निकल चुका था बॉंगिल समझ गया था कि जो कुछ भी उसने देखा वो सब सच था वो हारिम को बताता है कि मैंने बार्ण के अंदर बहुत ही अजीब सा चीज देखा ये सुनकर हारिम उसे बाकी के दोनों को जगाने के लिए बोलती है बॉंगिल तो वहाँ से जा चुका था तबी हारिम को वहाँ पर एक समूराय का हेलमेट मिलता है ये सब देखकर उसे बहुत ही अजीब लग रहा था उसी मॉमेंट पर वह साथ फूट वाला चीज दरवाजे के बाहर पहुँच गया था वो सेंस कर लेता है कि अंदर कोई तो है वो कहता है प्रोटेक्शन वाला सील तूट चुका है वो पूछता है कि अंदर कोई इंसान है तो हारिम उसके सामने जुग जाती है वो कहती है यहाँ पर कोई इंसान नहीं है बलकि मैं तो आपकी सरवंट हूँ तो जनरल का स्पिरिट उसे पूछता है क्या तु मेरे लिए कुछ खाने का समान लेकर आई हो जैसे कि स्वीट फिश या फिर मेलन जो कि हमेशा से उसे पसंद है उसी मोमेंट पर वो उसके सामने एक इंसानी सर फिकता है ये सब देखके हारिम बहुत डर गई थी वो डर के मारे कहती अभी मेरे पस आपके लिए खाने का कुछ भी नहीं है लेकिन मैं जल्दी ही बनाऊंगी लेकिन तब तक वो स्पिरिट उसको उपर से देख लेता है वो समझ जाता है कि यहाँ पर कोई इंसान है इसके पहले कि वो सपिरिट हारिम को मारता उसी time पर बौंगिल एक रोट लेकर उसे step कर देता है लेकिन वो स्पिरिट इतना खुंखार था कि बॉंगिल उसके सामने टिकी नहीं पाता बॉंगिल समझ गया था कि अब वो मढने वाला है इसलिए वो हारिम से कहता है तुम यहां से भाग जाओ उसी मुमेंट पर वो स्पिरिट बॉंगिल के पेट को चीर कर उसका लिवर बहार निकाले लगता है तब तक बाकी के दोनों भी वहां पर पहुंच जाते हैं उसी मुमेंट पर वो गोस्ट अचानक से चैंटिंग चालू कर देता है और एकदम से एक आग के गोले में बदल जाता है वो लोग उस आग के तुरू बहुत सरे विजन को देख पा रहे थे जिस विजन में उस समुराय की कहानी चुपी हुई थी तब ही हारिम की नजर बॉंगिल पे जाती है जिसकी हालत बहुत खराब थी वो चिला चिला कर उन दोनों को मदद के लिए बुलाती है लेकिन वो दोनों इतने डर गए थे कि वो अपनी जगे से हीली नहीं पा रहे थे क्योंकि उन लोगों ने ऐसा कुछ कभी नहीं देखा था उसे तुरंती हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाता है हारिम को बॉंगिल के लिए बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि वो हमेशा कहता था कि जब तक हारिम मेरे साथ है मुझे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है तभी केम उसके पास आता है कैता है सब कुछ मेरी वज़े से हो रहा है अगर मैने उस कॉफिन को बाहर नहीं निकाला होता तो आज ये सब नहीं होता हारिम बताती है वो कोई नॉर्मल सोल नहीं है बलकि वो एक ऐसा सोल है जो इंसानों और जानवरों के सोल से अटैच होकर टाइम टू टाइम इवल्व होते हुए गया है इसी वज़े से वो इतना ताकतवर है पहले मैं बहुत सरे चीजों को सेंस कर पाती थी लेकिन इस बार म में उसे उस आदमी ने बताया था जो उनी चोरों का था जो उस टाइम पे ग्रेव की चोरियां करते थे उस औजार के बीच में उसे एक फोटो मिलता है अब वो दुबारा से उसी ग्रेव के पास जाता है दूसरी तरफ हारिम बॉंगिल के पास आई हुई थी वो समझ जात तबी हारिम उसे उसी घोष्ट के बारे में पूछती है वो कहती है कि वो आदमी कौन था बॉंगिल बताता है कि वो मेरा मास्टर है जिसने 10,000 लोगों की जान ली थी और तबी जाकर वो इतना डिवाइन एंटिटी बन पाया और साथी में वो कोई मैप कॉडिनेट्स बोलने सो रहा था ये सब देखकर किम बहुत ड़ जाता है वो सारी बाते को को समझाता है वो बताता है कि वो डीमन अभी भी वहीं पर है वो दुबारा से अपने ओरिजनल जगे पर चला गया यानि कि जो कॉडिनेट्स वहाँ पर लिखे हुए है उस डीमन को दुबारा से दिन मे वहीं पर जाना पड़ता है उसकी शक्तियां रात में बहुत ताकत्पर होती है दिन के टाइम में उसकी शक्तियां कमजोर होती है दिन को याद आता है जियोंग ने मढ़ने से पहले कहा था कि fokse ने tiger का waste कट कर दिया यानि कि यहाँ पर fox गिसुने को कहा जा रहा था वही Japanese monk और tiger जब हम korea के map को देखते हैं ना तब वो बिल्कुल tiger के shape की तरह दिखता है fox ने tiger का waste cut कर दिया यानि कि north korea और south korea का division यहाँ पर actually में उन लोगों ने किया क्या था कि korea के mountain वाले regions में जगे जगे पर metal stakes लगा दिया था यानि कि metal rod लगा दिया था ऐसा करने से होगा क्या वहाँ जो energy flow हो रही है वो automatically cut हो जाएगी और यहाँ पर जिन चोरों के बारे में बताया गया है वो actually में grave की चोरिया नहीं करते थे उन्हें कोई खजाना नहीं चाहिए था बलकि वो तो korean patriots थे यानि कि korean देशवक जो की उसी metal stakes को धूंड रहे थे ताकि वो उसे वहाँ से निकाल कर destroy कर सके इन शोर्ट वो अपने country korea को बचाने की कोशिश कर रहे थे ताकि korea का जो energy है वो हमेशा ही balance में रहे वहाँ पर किसी भी type की कोई negative energy ना हो और गिसुने ने जान बूच कर जियों के grandfather की body वहाँ पर दफन की क्यूंकि वो जानता था कि वो एक royal family से belong करता है किसी के अंदर इतने हिम्मत नहीं होगी कि कोई भी उसकी body को touch करे और उस metal rod को जियों के grandfather के body के नीचे रखवाया और रही बात उस demon की तो वो उस place को guide कर रहा है और ये बात बॉंगी ने hospital में बताया था कि उसका master उस जगे को protect कर रहा है हारीम उन दोनों से कहती है हम लोग उस demon से लड़ कर देना तभी हारीम की नजर बॉंगिल पर जाती है जब उस demon ने बॉंगिल पर attack किया था उस time पर उस ने उस body के उस part पर attack किया था जहां पर कोई भी tattoo नहीं था और उसके शरीर पर जो tattoos थे वो कोई normal tattoos नहीं थे बलकि बॉंगिल ने protection के लिए उन tattoos को अपने शरीर पर कर निकल जाते हैं ताकि वो demon इतनी आसानी से इन पर attack ना कर पाए तो उनका plan ये था कि हारीम कुछ time के लिए उस demon को distract करेगी और तब तक किम और को मिलकर उस metal steak को destroy कर देंगे वो लोग अपने साथ sweet fish लेकर आये थे जो कि उस demon को बहुत पसंद था वो जगे जगे पर fishes गिर देते हैं ताकि वो demon खाने के लालच में distract होकर बाहर निकल जाए दूसरी तरफ हम बॉंगिल को देखते हैं हारीम ने उसे अपने सातियों के साथ वहाँ पर छोड़ दिया था और उन लोगों से कहा था कि तुम लोग किसी भी हालत में बॉंगिल को protect करना क्योंकि वो demon बॉ इस ट्रैक कर रही थी जनरल यहाँ पर अपनी war वाली कहानी बताना स्टार्ट करता है कि गिसुने ने कौन सी चीज कैसे की और कप की वो बताता है कि गिसुने उसे किसी royal जगे पर लेकर जाने वाला था लेकिन उसने उसे यहाँ पर बंद कर दिया जनरल तो अभी तक इसी समझ चुका था कि हारिम उसे डिस्ट्रैक करने की कोशिश कर रही है वो हारिम को माड़ने के लिए आगे बढ़ने लग जाता है लेकिन ठीक उसी टाइम पर हारिम के ग्रेंडमा की स्पिरिट वहाँ पर पहुंच जाती है और उनको देखकर वो कुछ भी नहीं कर पाता हार इसे उपर की तरफ देखता है तो वो डीमन वहीं पर था वो दोनों उसे वहाँ से निकल कर भागने के लिए बोलते हैं लेकिन किम वहाँ से जरा भी नहीं हिलता अब किम को पूरी बात समझ में आती है उसे याद आता है कि यह डीमन हमेशा इस जगे पर वापस आ जाता है और जिस कॉफिन में उस डीमन को रखा गया था उस कॉफिन को वर्टिकली बरी किया गया था जबकि किसी भी कॉफिन को वर्टिकली बरी नहीं किया जाता है उसे यह मोमेंट पर वो डीमन उसके सामने आ जाता है और पूछता है क्या तो मेरे सरवन बनना चाते हो या फिर म उस टाइम के लिए जलने लग जाता है, किम समझ चुका था, कि वो मैटल स्टेक, और कोई नी बलकि वो डीमन खुद है, अब जब वो दोनों किम को बचाने के लिए आते हैं, तो वो डीमन उन दोनों पे अटेक कर देता है, उसी मुमेंट पर उन तीनों को, उस जेनरल के सार वो मॉंक गिसुने था, जो कि फॉक्स के रूप में उस जगे को प्रोटेक कर रहा था, गिसुने ने ये सब इसलिए किया था, ताकि वो कोरिया के अंदर होते वे डेवलपमेंट्स को रोक सके, यहाँ पर जो अच्छी एनरजी फ्लो करती है, उसका बैलेंस भिगार सके, इसलिए उन लोगों ने कोरिया के माउंटन्स वाले रीजन पर जगे जगे पर मैटल स्टेक्स लगाया था, गिसुने जानता था, कि नॉमली किसी भी मैटल स्टेक को धुड़ना असान है, इसलिए उसने जान बूच कर एक ऐसे जनरल की बॉड़ी ली, जिसने 10,000 लोगों की नेगेटिव एनरजी थी, उसको डीमन में कनवर्ट करने के लिए, उन लोगों ने एक तलवार का यूज किया था, उस तलवार के साथ, उन लोगों ने एक रिच्वल परफॉर्म किया था, और जहां तक मुझे समझ में आ रहा है, मुझे ऐसा लगता है, ये वही तलवा और उसके बाद उसे उसी कॉफिन में बन करके, ग्रेव में वर्टिकली बरी कर दिया था, ताकि इसके बारे में कोई पता ही ना लगा सके, कि मेटल स्टेक और कोई नी बलकि ये डीमन खुद है, और जान बूझ कर जियांग के ग्रेंट फादर की बॉड़ी को वहीं दफन किया गया था, ताकि कि सिको चा कर भी शक न हो, किम समध जाता है कि उसे इस डीमन को कैसे खतम करना है, जब भी किसी ऑपोजिट चीर को मिलाया जाता है, तब एक बहुत बड़ा रियक्शन होता है, जैसे आक को बूझाने के लिए पानी का यूज किया जाता है, वैसे ही मे बॉंगिल तक फिल कर पा रहा था वो जोड से चिलाने लगता है जब को उसको कुलाड़ी से मारने की कोशिश करता है तो उस डीमन को कोई असर नहीं पड़ता क्योंकि वो खुदी मेटल स्टेक था अब किम उसी लकडी को यूज करके जनरल के शरीर को दो तुकडों में काट देता है जैसे वो डीमन खतम हो जाता है बॉंगिल भी पॉजिशन से बाहर आ जाता है यानि कि वो बिलकुल नॉर्मल हो चुका था डीमन तो खतम हो चुका था लेकिन किम की हालत बहुत खराब थी वो लोग तुरंती उसे हास्पिटल में शिप्ट करते हैं उसकी कंडिश सीन में हमें किम की बेटी का शादी दिखाया जाता है जहां पर बाकी के सारे लोग भी आए हुए थे और इसी हैपी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है मुझे लिटरली इस मूवी को एक्स्प्लेइन करने के लिए इस मूवी को दो बार देखना पड़ क्योंकि बहुत सारे सीन्स को मूवी के थरू डिरेक्टली समझा ही नहीं जा सकता है कुछ कुछ सीन्स बहुत ही जादा कॉम्लिकेटेट थे जैसे कि वो लाइन फॉक्स ने टाइगर के वेस्ट को कट कर दिया पहले तो मुझे ये समझ में नहीं आया कि टाइगर है क्या फ मुझे इस मूवी का कॉंसेप बहुत पसंद आया फ्लोट काफी जबर्दस्त था और थोड़ा जादा होना चाहिए था आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताईए कि आपको ये मूवी कैसी लगी अगर आप लोगों को मेरे एक्स्प्लेशन पसंद आई हो तो आप लेक्श और सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू सो मच फो वाचेंग